आ गया मज़ेदार मंडे हेलो दोस्तों, हम फिर आ गये हैं मैं जो कभी दिखाई नहीं देता और आपका दोस्त मंडे तो मंस्चर गुद मॉनिंग मंडे आज मंडे को बहुत से काम करने है देखें पहला काम क्या है अपना रूम साफ करना बापा, यहां तो बहुत सी चीज़े बिखरी पड़ी है मंडे है एक अच्छा बच्चा साफ रखता है ये कमरा तुम भी कमरा करो साफ करो साफ बच्चों तुमें मंडे से कुछ सीखना चाहिए देखो ये कैसे कच्चरे को डस्ट बिन में डाल रहा है कभी भी घर या सड़क में कच्रा नहीं फेखना चाहिए और ये क्या? ये है तुम्हारा फुटबॉल इसे रखना चाहिए खिलोनों के डिब्बे में गुड मंडे! ये पी! ओ, ये तो एक बुक है बच्चों बुक्स को यहां बहां नहीं फैकना चाहिए इसे बुक्स जेल्फ पर ही रखो येस! हमने एक अच्छी चीज़ दीख ली और ये क्या है? ये तो है मंडे के क्रेयॉन्स ये जाएंगे बुक्स जेल्फ की ड्रॉर में ताकि अगली भार ये ही मिले वेरी गुड मंडे! तुमने कर दिया कमरा चका चक साफ! इन्होंने तो सारी चीज़ें बिखरा दी हमारे मॉंस्टर को फिर से मैनत करनी पड़ेगी बाई बाई बच्चों! हेलो दोस्तों! हम दोनों फिर आ गए हैं मैं जो कभी दिखाई नहीं देता और आपका दोस्त मंडे दम मॉंस्टर जो हमेशा कुछ ना कुछ अलग करता रहता है वाउ! क्या ये एक बोलिंग बॉल है? हाँ! ये वही है! लाल रंग की गेन! और ये हैं पिन्स! अपना मंडे तो बोलिंग करने वाला है बच्चों! क्या कभी तुमने बोलिंग की है? और ये हमारा ही रो चल पड़ा! वाउ! क्या बात है! एक ही बार में सारी फिन्स गिरा दी! इसे कहते हैं स्ट्राइक! वोहू! और ये क्या? इसे प्राइज में मिला है एक अंडा! इस अंडे के अंदर क्या हो सकता है? वाउ! इस क्यूट से खिलोने का नाम रखते हैं गपू! हाई कहो गपू! हाई दोस्तो! देखो देखो! मंडे इसे अपने बैग में रख रहा है! क्या बात है मंडे? और ये क्या? ये तो एक फीले रंग की फुटबॉल है! और आगई फील! साथ ही एक गोल कीपर! ये तो केंट जैसा लग रहा है! वाउ मंडे! तुम्हें तो फुटबॉल खेलना बहुत अच्छी तरह से आता है! ताली बजाओ बच्चों! और ये गोल! क्या बात है मंडे? अपना हीरो तो चा गया! और इस गोल के लिए मिला उसे एक और प्राइज यानी एक और अंडा! इसमें क्या हो सकता है? वाउ! दो पीली बतके! इन्हें देखकर तो हमारा हीरो बहुत खुश हो गया! ये इन्हें भी संभाल कर अपने बैग में रख रहा है! सुनो मंडे! जरा अपने पीछे देखो! वहाँ एक नीले रंग की बास्केट बॉल है! अच्छा! तो अब तुम बास्केट बॉल खेलने वाले हो! बास्केट बॉल कोट भी आ गया! बास्केट बॉल को इस तरह जमीन पर मारने को कहते हैं डिबलिंग! और हमारे हीरो की पहली कोशिश नाकामियाब रही! कोई बात नहीं! मंडे फिर से कोशिश करो! अब थोड़ा करीब से करना! मंडे बास्केट के पास जा रहा है! और ये बास्केट! हमारा मंडे दा मॉंस्टर तो हर एक खेल में कमाल कर रहा है! देखते हैं तीसरे अंडे में क्या मिलता है वाव तीन मीले टैडी बैस देखो मंडे इन्हें किस तरह उच्छाल रहा है और ये तीन हो गए उसके बैग में चलो मंडे चलते हैं अगले चैलेंज की ओर ये है एक गॉल्फ क्लाब बच्चों क्या कभी तुमने पहले गॉल्फ खेला है ये बहुत मुश्किल होता है पर हमारे हीरो के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है देखो कैसे एक्सपर्ट की तरह शॉट लगा रहा है और ये बॉल जा रही है दाईयोर अरे नहीं अभी बाईयोर अब ये फिर से दाईयोर आ गई और ये होल एंड वान वाव मंडे कमार कर दिया अब देखते हैं तुम्हें संडे के अंदर क्या मिलता है ये तो हैं चार छोटे छोटे मेंड़क ये भी हमारे मंडे दा मॉंस्टर की तरह हरे हैं इन्हें देखकर वो बहुत कुछ हो गया हमारा मंडे दा मॉंस्टर इन्हें भी अपने बैग में रख रहा है एक बेजबॉल और ये क्या ये तो मंडे के दोस्त मूमू और लूक हैं ये भी उसके साथ खेलेंगे लगता है बहुत मजा आने वाला है बच्चों और ये पहली गेंद घूमती हुई स्ट्राइक वान और अब मंडे दूसरी गेंद फेकने के लिए तयार स्ट्राइक टू याहू देखते हैं तीसरी गेंद पर क्या होगा और ये स्ट्राइक ट्री मतलब आउट और ये है हमारे मंडे का विक्ट्री डांस देखते हैं बैगनी अंडे से क्या मिलता है ये अंडा हिल रहा है ये तो हैं पांच छोटी छोटी मचलियां वाउ अब तो मंडे के पास बहुत सारे खिलोने हो गए हैं बाई बाई अरे समलके देखकर नहीं चलो के तो ऐसा ही होगा ना मंडे तुम्हारे सारे खिलोने बाहर गिर गए नई नई अब रोना नहीं हाँ हसते हुए ही अच्छे लगते हो हेलो दोस्तों मैं जो कभी दिखाई नहीं देता और आपका दोस्त मंदेद मॉन्स्टर एक बार फिर आ गए हैं। चिडिया मॉन्स्टर के लिए एक संदेश लेकर आई है। इसका मतलब हमारा मॉन्स्टर करने वाला है आज एक टास्क। थैंक यू बर्डी। अपना संदेश देने के बाद बर्डी उड़ गई। देखते हैं आज का टास्क क्या है। एक बनाना यानि केले को ढूणना है। हमारा मॉन्स्टर निकल पड़ा। ये है हमारे मॉन्स्टर का दोस्त पैगो। पैगो को हाई कहो। और इसके पास क्या है। क्या ये केले हैं। नहीं, ये दो लाल रंग के एपल यानि सेव हैं। हमारे मॉन्स्टर को भूख लगी है, तो इसे खा लेते हैं। थाना यमी। ठैंक यू पैगो। बाइ बाइ। याद रहे बच्चों, हमें ढूणना है एक केला। और यहां बास्किट में कुछ फल रखे हैं। हेलो लूख, ये है हमारे मॉन्स्टर का दोस्ट लूख, क्या ये फल एक केला है। नहीं, ये है एक औरंज यानि संत्रा। इसे भी खालो, इसमें होता है विटमिन सी, हमारा मॉन्स्टर हो गया और भी स्ट्रॉंग। बाइ बाइ लूख, पता नहीं हमें बनाना यानि केला कहां मिलेगा। अरे, बच्चों, ये क्या है? मंडे, इसे तोड़ने की कोशिश करो, कम आन, कुदो! आ गया मंडे का दोस्ट टिम, क्या ये केला है? हाँ, टिम ने कहा कि ये केला ही है, और वो बेड़ पर तेजी से चड़ने लगा। टिम ने निकाला एक केला, और हमारे मॉन्स्टर का टास्क पूरा हो गया। हमें मिल गया बनाना यानी केला, थैंक ये टिम, बाई! पहले मंडे को मिला एपल यानी सेप, उसके बाद मिला ओरेंज यानी संत्रा, और आखिर में बनाना यानी की केला, और मंडे को जो टास्क मिला था, उसने वो पूरा कर दिया। हमारा मॉंस्टर तो है बहुत खुश, बाई बाई! ये है नमबर तीन, और ये चौथा मुखोटा, अगला कौन सा होगा? सही कहा पाँचवा, और आखिरी है छटा, बचों क्या तुम जानते हो ये मुखोटी कौन से जानवरों के हैं? ये है पहला मुखोटा, जरा इसकी आवास तो सुनों! हाँ, ये है एक टाइगर, यानि बाग, ये है भारत का राष्ट्रिय जानवर, अगला है टॉम टॉम जरा आवास सुनकर बताओ, ये कौन सा जानवर है? सही कहा, ये है एलिफेंट, यानि हाथी, हाथी बहुत बड़े होते हैं बच्चों, अब अगला टॉम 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 जरा इसकी आवास सुनकर बताओ, ये क्या है? हाँ ये है डॉगी डॉगी बहुत ही भरोसे मंद जानवर होते हैं बच्चों अगला टो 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 ये कौन सा मुखोटा है जरा आवाज सुनकर बताओ हाँ ये है cat यानि बिल्ली बिल्लियों को दूद पीना बहुत पसंद होता है अगला है टॉं टॉं ये कौन सा मुखोटा है इस जानवर को हम बिना आवाज के पहचानेंगे ये है पैंडा और ये गोलू मोलू क्यूटू सा टेडी बैर जैसा होता है बच्चों अब बचा लास्ट मुखोटा और जड़ा आवाज सुनकर बताओ ये कौन है हाँ ये है एक लाइन यानि शेर आज हमने कितनी सारी चीज़े सीखी बच्चों मज़ा आया ना अब ये मुखोटे चले जाएंगे पर तोमेन के नाम मत भूलना ये जा रहा है मैं भी जाता हूं बाई सब्सक्राइब करना ना भूले मज़ेदार मंडे